जय हिंद साथियों, नमस्कार, कैसे हैं? आज चाहे आप आरएस की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपने एसआई का सपना देखा है, आप किसी भी बैच में आप जुड़े हुए हैं, आप सबको मेरा प्रणाम, नमस्कार, सत श्री अकाल, वर्तकम, आदाब। आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे राजस्थान कला संस्कृति का एक वह विषय जिस विषय में आपको शायद एक महीना लगेगा पूरा होने में इस टॉपिक को, लेकिन कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। कला व संस्कृति का यह विषय आपको कुछ चीजें सिखा के जाएगा, जैसे मेले, मंदिर, महोत्सव, jila darshan, भौगोलिक उपनाम। ये इसलिए मैंने शुरू किया है ताकि चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, मैंने देखा भी है यूट्यूब के ऊपर जो मेरी jila darshan की क्लास थी, उस क्लास से बहुत बार बहुत ज्यादा प्रश्न आए हैं एग्जाम में। और हाँ, नजीम खान जी प्रॉपर भी चलेगी, हाईकोर्ट एलडीसी के बाद में सभी क्लासेस चलने लग जाएगी आपकी, ताकि ये भी फ्री हो जाए। मेले, मंदिर, महोत्सव, jila darshan, यानी एक टॉपिक से आप आज कितने टॉपिक पढ़ोगे? पांच। और मैं ये गारंटी से कहता हूं, इसको पढ़ने के बाद, इस jila darshan के इस टॉपिक को या इन चीजों को पढ़ने के बाद आपके बहुत सारे डाउट्स हैं जो एकदम समाप्त हो जाएंगे। यानी कल्चर के अंदर हम बात करें कि अगर हमने इसको एक महीने डेढ़ महीने तक इसी टॉपिक को पढ़ा है तो आगे फिर लास्ट में कुछ भी नहीं बचेगा। मैं कोशिश करूंगा कि सब कुछ इसी में करवा दूं, ठीक है। अच्छा हाँ, jila darshan ही एक तरीके का, ये मान लीजिए आप सारा इसी में चलेगा। जैसा आपके सामने कुछ यहां चित्र दिखाई दे रहे, ये चित्र है, जैसे मैं आपको ये बताऊं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कौन सी है, ये हमारे सामने चित्र में दिखाई दे रही है, ठीक है। अजय देव जी, मैंने कह दिया ना, हाईकोर्ट एलडीसी के एग्जाम के बाद आपकी हिंदी की क्लास लगेगी मेरे भाई। ये है सोनी जी की नसियां, सोनी जी की नसियां।
ये है बादशाह की सवारी, बादशाह की सवारी। हमारे पास यहां चित्र में दिख रहा है कोड़ामार होली, कोड़ामार होली, कल्प वृक्ष मेला, कल्प वृक्ष मेला, और यहां पर है नारेली जैन मंदिर। तो आपको शायद ये तो पता चल गया होगा कि मैं किस जिले की बात कर रहा हूं, नारेली जैन मंदिर। तो ये तो पता चल गया सभी को। यानी आज हम पढ़ने जा रहे हैं कौन सा जिला है, अजमेर। अजमेर का आरजे कोड कितना है, जीरो एक। ठीक है, अजमेर जिले के बारे में बात करेंगे, अजमेर का संस्थापक कौन था उसके बारे में बात करेंगे, अजमेर से जुड़ी हुई सभी बातों को हम अध्ययन के रूप में देखेंगे। हाँ, नेवरी सर आपको लाइव भी पढ़ाएंगे, नेवरी सर के अलावा विक्रांत सर भी पढ़ाएंगे। उनके कमर के अंदर प्रॉब्लम हो गई है, इसलिए पांच छह दिन उन्होंने कहा कि मुझे रेस्ट दे दीजिए। तो मैंने सभी अध्यापकों को कहा भाई उनका भी कोई का हाईकोर्ट एलडीसी का एग्जाम था, तो वो कहते हैं पांच दिन बाद में हम वापस लौट आएंगे। ठीक है, अब यहां पर ये मंदिर है, ये मेरी तस्वीर आप देख रहे हैं, ये है सुरसुरा मंदिर, सुरसुरा तेजाजी का मंदिर है यहाँ पर। ये भी अजमेर में आता है तेजाजी मंदिर। ये एक प्रतिमा जो है आपको झुकी हुई दिखाई दे रही है, ये प्राणहेड़ा बालाजी है। प्राणहेड़ा बालाजी केकड़ी के पास, अजमेर में केकड़ी के पास एक भराई गांव पड़ता है, उस भराई गांव से इसकी ओर रास्ता जाता है। ये आप दरगाह देख रहे हैं, ये है पीर ख्वाजा फकरुद्दीन, प्राणहेड़ा बालाजी, और इसके अलावा ये है ख्वाजा फकरुद्दीन की दरगाह। अब ख्वाजा फकरुद्दीन कौन है, आपके मन में ये जवाब आएगा कि मजार ए फकरी जो है वह कहां पर है? मजार ए फकरी, हाँ मजार ए फकरी डूंगरपुर जिले में है।
अरे भाई लाइव क्लास चलेगी इंडिया ज्योग्राफी की भी, एक बार आपको दी है, आप उनको भी पढ़े और लाइव भी पढ़े, ठीक है ना। ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह जो है वो कहां पर है? एक तो डूंगरपुर में है और एक जो है अजमेर जिले के अंदर स्थान पड़ता है सरवाड़, सरवाड़ में है। यहां पर आप ये देखेंगे कि ख्वाजा फखरुद्दीन जो है यह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के बेटे हैं। अब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कौन है? भारत में चिश्ती सिलसिले के संस्थापक जिनका नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है, जिन्हें आप सभी ख्वाजा साहब के नाम से जानते हैं, उनकी दरगाह अजमेर में है जिसे आप गरीब नवाज के नाम से जानते हैं। और वहां पर पूरे राजस्थान से ही नहीं भारतवर्ष से ही लोग वहां पर आते हैं और ये भारत का मक्का कहलाता है अजमेर, उसी के कारण, ठीक है। हाँ, ये हो गया। ये किसके बेटे हैं? ख्वाजा साहब के पुत्र है। ये यहां पर मैंने नाम लिख रखा है तारागढ़ दुर्ग। तारागढ़ दुर्ग जो है अजमेर जिले में है। तारागढ़ दुर्ग जो है इसके जो निर्माता कौन है, इसे क्या क्या कहा जाता है, इसको भी जानेंगे। एक बार मैंने आपको थोड़ा सा चित्रों के माध्यम से बताया कि एक प्रश्न तो डायरेक्ट यहां से भी आ सकता है कि नारेली जैन मंदिर कहाँ है, सोनी जी की नसिया कहाँ है। अब इनकी व्याख्यात्मक बातें करते हैं। लिखना स्टार्ट करोगे आप। अजमेर, मैं अजमेर बोल रहा हूं, मुझे राजस्थान का हृदय कहा जाता है। स्थापना 1113 ईस्वी, संस्थापक अजय राज। छब्बीसवां जिला एक नवंबर 1956 को बनाया गया। उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में अजमेर को संभाग बनाया गया। आकृति त्रिभुजाकार, आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार।
शुभंकर क्या है? अजमेर जिले का शुभंकर क्या है? कोई आप में से जानता है तो कमेंट करके बताएं। आरएससी में हिंदी नहीं आती है, पुलिस में कब से हिंदी आएगी निकिता चौधरी जी? हाँ, हो सकता है कि अरे इस बार जो है साफ नहीं दिख रहा आपको, मोबाइल में दिखाओ देखो साफ नहीं दिख रहा है क्या, कैसा दिख रहा है? हो सकता है इस बार जो है बिल्कुल पूनम जांगीर जी सही बताया आपने, इस बार क्या है कि सीटी के कारण क्या पता हिंदी आ जाए, लेकिन पुलिस विभाग का सिलेबस अलग आएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। शुभंकर क्या है? खड़मोर दिखाओ, वो कह रहे नहीं दिख रहा, सही दिख रहा है जीवड़ा, बिल्कुल। रिफ्रेश करके आप बैक होके देख लिया करो। और देखो मुझे आप पढ़ाने दो, मैं आपको ये कह रहा हूं, आप पूर्णतः विश्वास करें, एक साल अगर आप मुझे दोगे तो जिंदगी में आपको कहीं पर भी समय देने की आवश्यकता नहीं है। मैं अपनी पूरी जान थाने दे दूंगा और तो क्या कर सकूं, ठीक है। आप नोट्स भी बनाओगे तो आप कहोगे कि वाकई मजा आ गया नोट्स बनाने में भी। उपनाम सम्राट पृथ्वीराज चौहान की नगरी, भारत का मक्का, राजस्थान का हृदय, राजस्थान का नाका, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा। इसके अलावा आप यहां पर याद कर सकते हैं राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा और सांप्रदायिक सद्भाव का शहर, सांप्रदायिक सद्भाव का शहर। तो यहां पर अजमेर जिले की बात कर रहा था मैं, राजस्थान का हृदय कहा जाता है, भारत का मक्का कहा जाता है, सम्राट पृथ्वीराज चौहान की नगरी कहलाता है, तो राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कहलाता है, राजस्थान का नाका कहलाता है। अजमेर जिले के संस्थापक पूछे जा सकते हैं, स्थापना कब हुई इसका शुभंकर पूछा जाए, त्रिभुजाकार आकृति पूछी जा सकती है, छब्बीसवां जिला कब बना था। और आपको याद रखना है अजमेर मेरवाड़ा जो है एकीकरण के अंतिम चरण एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को ही इसको शामिल किया गया था। अजमेर मेरवाड़ा एक केंद्र शासित प्रदेश था, यह भी आपको यहां नोट लगाकर लिखना है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
अजमेर मेरवाड़ा सी श्रेणी का राज्य था। इसे केंद्र शासित प्रदेश प्रदेश में शामिल किया गया था और एकीकरण के सातवें चरण में यह शामिल हुआ था। ठीक है, हाँ। अब यहां पर अपने बात करेंगे तारागढ़ दुर्ग की। तारागढ़ दुर्ग जिसे अरावली का अरमान कहते हैं, राजपूताने की कुंजी कहते हैं, पूर्व का जिब्राल्टर कहते हैं, राजस्थान का जिब्राल्टर कहते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले एक मैं आपको लाइन सिखाऊंगा और अगर वो लाइन आपने याद कर ली तो मैं ये विश्वास दिलाता हूं कि आपको सब कुछ याद हो जाएगा। हाँ, अजमेर को अंडों की टोकरी भी कहते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसे अंडों की टोकरी कहा जाता है, यही लिख देता हूं, अंडों की टोकरी। भारत में आंध्र प्रदेश को अंडों की टोकरी कहा जाता है और राजस्थान में अजमेर को अंडों की टोकरी के नाम से जाना जाता है। धन्यवाद जामिल जी, आप सभी ने, रिंकी मीना जी गुड, बहुत अच्छे से इसको नोट किया होगा, आप नोट कर लीजिए। तो मैं अब आपको एक लाइन बोलता हूं, उसको सुनिएगा, वो मेरे द्वारा लिखी गई है। बोलो मेरे साथ साथ बोलो। अजमेर में एक बादशाह रहता था, बादशाह के दो सेनापति थे। कितने सेनापति थे? दो। एक का नाम लाल्या और एक का नाम काल्या। दोनों ही लाल्या और काल्या तेज बुद्धि के थे। किस बुद्धि के थे? तेज बुद्धि के थे। उन्हें मैंने पंजाब भेज दिया। कहां भेज दिया? पंजाब। कहां भेजा? पंजाब। क्या लाने के लिए? कल्प वृक्ष मंगाया मैंने, और वो कहां लगाया कल्प वृक्ष? पुष्कर में। पुष्कर में लगा दिया तो कोड़े पड़े। क्या पड़े? कोड़े पड़े। तो ख्वाजा साहब ने फकरुद्दीन और सोनी जी को बुलाया। किसको बुलाया? फकरुद्दीन और सोनी जी को बुलाया। तो अब इस चीज को वापस याद करते हैं, मेरे साथ याद करना। बोलो, अजमेर में एक बादशाह रहता था, बादशाह के दो सेनापति थे, लाल्या और काल्या। कहां भेजा था? <laughs> तुम्हारी मम्मी भी देख रही है वीडियो, कोई बात नहीं, पंजाब भेजा था। और पंजाब से क्या लाए थे? कल्प वृक्ष लाए थे। कहां लगाना था? पुष्कर में लगाना था। क्या पड़े थे? कोड़े पड़े थे। कौन आए फिर? ख्वाजा साहब आए, फकरुद्दीन जी आए, सोनी जी की नसियां आई। फिर हम कहां गए? देवर भाभी की होली देखने के लिए गए। बस याद हो गया पूरा। और ये आपके सामने लिखा है मोबाइल स्क्रीन पर, ये रहा। जिला अजमेर है। अजमेर में एक बादशाह रहता था, मैं हाईलाइट कर देता हूं।
कौन रहता था? बादशाह रहता था। बादशाह के कितने सेनापति थे? दो, लाल्या और काल्या। कैसी बुद्धि के थे? तेज। कहां भेजा? पंजाब। क्या लाने के लिए? कल्प वृक्ष। कहां लगाया? पुष्कर में। क्या पड़े? कोड़े। फिर कौन आए? ख्वाजा साहब, फखरुद्दीन और सोनी जी, फिर प्राणहेड़ा बालाजी। आप इनको लिख सकते हैं। इसके अलावा जो है, हाँ, यहां पर अजमेर जो है वो कह रहे हैं पूनम जी, गरीब नवाज जो है वो दरगाह को कहा जाता है, ठीक है। हम्म सर पीडीएफ भी मिलेगी क्या? हिमांशु शर्मा जी पीडीएफ क्यों नहीं मिलेगी? हाँ नोट कर लो। अपने पढ़ते हैं बादशाह की सवारी, बादशाह की सवारी। देखो सबसे पहले अजमेर के बारे में जाना। अजमेर के अंदर अपने बादशाह की सवारी के बारे में पढ़ रहे हैं। अब आपके मन में आ गया तारागढ़ के बारे में बताया नहीं, तारागढ़ के बारे में विस्तार से बताएंगे, ठीक है ना। बादशाह की सवारी जो है ये कहां पर है? बादशाह की सवारी है ब्यावर में। कहां पर है? ब्यावर में। और मैं कहता हूं जो ब्यावर को समझ लेता है उसे राजस्थान में कई चीजें याद हो जाती है। और आप मुझे बताएंगे आपको ब्यावर के बारे में क्या पता है। चलो कुछ आप भी बताओ, थोड़ी मैं हेल्प करता हूं। देवर रंग मत डाल है, मारा सारा साथी परनाया गया, मैं भाभी रह गयो कुमारो। देवर भाभी की होली कहाँ की है? ब्यावर की है। सूंगणी नसवार ब्यावर की है। तिलपट्टी उद्योग ब्यावर का है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सैनिक छावनी ब्यावर में विद्रोह नहीं हुआ। ब्यावर में श्री सीमेंट कारखाना है। यहीं पर द कृष्णा मिल्स राजस्थान की प्रथम सूती मिल है, अठारह सौ नवासी में स्थापना की थी दामोदर दास के द्वारा। ठीक है, एरिक डिक्सन, एरिक डिक्सन द्वारा बसाया गया शहर। अब जो बात बची है ना वो आपको बतानी है, जब तक मुझे आता है थान बताबा की जरूरत को नहीं है। हाँ ठीक है ना। हम्म, अब मैं इधर आपको बादशाह की सवारी के बारे में बताता हूं। बादशाह की जो सवारी है ये निकाली जाती है चैत्र शुक्ल द्वितीया को। इस दिन यहां पर मयूर व भैरव नृत्य होता है। बीरबल को टोडरमल का प्रतीक माना जाता है। बादशाह की सवारी के आगे बीरबल नृत्य करता है। अब बताओ, हाँ, आगी बाण तरुण राजस्थान नामक समाचार पत्र ब्यावर से प्रकाशित हुए। बहुत बढ़िया, शाबाश, गुड। आगी बाण तरुण राजस्थान समाचार पत्र प्रकाशित। और ब्यावर में अपने देखते हैं एडवर्ड मिल भी है यहाँ पर, यहाँ लिख देते हैं एडवर्ड मिल्स, इसकी भी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ छह में ब्यावर के अंदर। ममता चौधरी जी गुड। हाँ।
ये भी ब्यावर के अंदर आ गई। तो हमने देखा कि एक ही शब्द से हम बहुत सी चीजें सीख गए। दौसा के अंदर है पूनम जांगिड़ जी, हाँ काजल पजारा, बहुत बढ़िया, शाबाश। नोट कर लिया होगा सभी ने, नोट कर लो। शिक्षा बोर्ड अजमेर, वो तो श्री राम अजमेर में अपने ब्यावर की बात कर रहे थे। हमने देखो क्या पढ़ा है, एक चीज को ध्यान रखना, अजमेर के अंदर पढ़ा, बादशाह को पढ़ा। अब बादशाह के बाद दो शब्द आ रहे हैं, लाल्या और काल्या और तेजाजी, तो अपने इसके बारे में पढ़ते हैं। वीर तेजाजी महाराज, खरनालिया का चौधरी झरो के झांक है। तो अपने देखते खरनालिया में तो जन्म हुआ था नागौर में, हम कौन सा जिला पढ़ रहे हैं? अब आप ये मत कहना कि माघ शुक्ल चतुर्दशी को 29 जनवरी एक हजार चौहत्तर ईस्वी को धौलिया जाट के घर जन्मे, धौलिया वीर के नाम से विख्यात सत्यवादी वीर तेजाजी महाराज खरनाल नागौर में जन्मे थे। सर मुझे पता है आपका मन करेगा कि भाद्रपद शुक्ल दशमी को मेला भरता है, तेजाजी की घोड़ी का नाम लीलन है, मैं जानू था ने, लेकिन मेरी बात सुनो थे। हाँ, होली के दूसरे दिन तो वो चैत्र शुक्ल चैत्र जो है कृष्ण द्वितीय आ गया ना, यहाँ पर लिख दिया ना, चैत्र कृष्ण द्वितीय आएगा, सॉरी यहाँ ये थोड़ा सही करना, चैत्र कृष्ण द्वितीय, होली के दूसरे दिन की बात आती है। तो वीर तेजाजी महाराज की बात कर रहे थे। हाँ, इनका इनको सेंद्रिया नामक स्थान पर बासग नाग ने डसा। ये आप जानते हैं सेंदरिया, ये भी अजमेर में है। और हम्म इनका जो मंदिर है, मंदिर वो सुरसुरा में है और सुरसुरा किशनगढ़ के पास है। यहां पर मेला भाद्रपद शुक्ल दशमी को भरता है। भादवा की शुक्ल दशमी अगर आप लिख रहे हैं तो थाना आप भी जानना चाहिए कि ये दिन सुगंध दशमी होती है। जैन समाज के द्वारा मंदिरों में इत्र छिड़का जाता है, ठीक है। इसी दिन खेजड़ली मेला जोधपुर में भरता है। तीन बातें आप अपने कॉपी में लिख लेना ये, ठीक है ना। हाँ, उसके बाद वीर तेजाजी महाराज की मैं बात करूं तो आपसे उपनाम पूछा जा सकता है और उपनाम के अंदर काला बाला का देवता इन्हें कहते हैं, काला बाला के देवता। इन्हें धौलिया वीर भी कहते हैं। कृषि कार्यों के उपकारक देवता भी है, कृषि कार्यों के उपकारक देवता। अजमेर जिले के अंदर अजमेर में तेजाजी के प्रमुख स्थान, जैसे अगर मैं कहूं यहां पर ब्यावर, ब्यावर में तेजाजी का सबसे बड़ा थान है। थान जो खुले चबूतरे पर बनाया जाता है वो थान कहलाता है, ठीक है ना। ये ध्यान रखना, नीम का वृक्ष होता है उसके नीचे तेजाजी के मुख्य जो है थान बनाए हुए हैं। दूसरा भावता, यहां पर निःशुल्क इलाज, किसी व्यक्ति को किसी कुत्ते ने काट लिया हो, किसी जहरीले जीव ने डस लिया हो या सांप ने आपको काट लिया है, तो फिर भावता अजमेर आपके लिए एक प्रमुख स्थान रहता है जहां पर निःशुल्क इलाज होता है।
केकड़ी, ठीक है, सुरसुरा, सेंद्रिया, ब्यावर, भावता, केकड़ी, ये अजमेर के प्रमुख स्थान है। नागौर में पर्वतसर है, खरनाल है, तेजाजी की कर्मस्थली बांसी की दुगारी बूंदी है। मैं भली भांति आपको ये बताऊंगा, लेकिन ये तेजाजी के अंदर आपको लोक देवताओं के अंदर बताया गया होगा, ठीक है। हाँ, पीडीएफ का प्रिंट भी मिलेगा, लेकिन अभी इस पर कार्य चल रहा है। दूसरा, तेजाजी महाराज के बारे में आपको यह भी याद रखना है कि तेजाजी जो हैं, इनका जो पुजारी होता है इनके मंदिर में, वो माली समाज का होता है, लेकिन वो होता जाट ही है, माली जाट होता है वो। ऐसा कहा जाता है कि यहां पर जो पुजारी होता है वो माली होता है। दूसरा, तेजाजी के पुजारी जो सांप का जहर चूसते हैं उन्हें घोड़ला कहा जाता है। क्या कहते हैं? घोड़ला। तो नोट कीजिएगा इसको एक बार। देखो, बादशाह के दो सेनापति थे, लालिया और कालिया, तेज बुद्धि के थे, कहां भेजा? पंजाब शाह। हाँ, जीके की अच्छी बुक 360 डिग्री लिया श्री राम बीकानेर। अब लिखो यहां पर पंजाब शाह का उर्स। अब ये पंजाब शाह का उर्स बोल दो, इसे ढाई दिन का उर्स कह दो। ये एग्जाम में क्यों आता है जिसकी अपने चर्चा करते हैं। देखो यहां पर नोट लगाकर एक बात लिख रहा हूं, बीसल देव चौहान, जिन्हें आप लोग जानते होंगे विग्रहराज चतुर्थ, बीसल देव चौहान विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा अजमेर में अजमेर में संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया गया। संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया गया। ठीक है, अब हम इसके अंदर जानते हैं, मैं आपके सामने एक चित्र बनाता हूं यहां पर। चोखो कौन बने गुरुजी? चोखो बना दिखाऊंगी थान, मन बनानो आवे। हाँ, चोखो चित्र भी बना दूंगा मैं, थे देखोगा याद करोगा। आप देखो एकदम सुपरस्टार, बताओ बनाया ना मैंने अच्छा? हाँ, ऐसे अभी और अच्छा बनाऊं, लो अच्छा बना देता हूं, और अच्छा बना दूंगा, आप कहोगे वैसा बना दूंगा। ये लो, ये देखो कितना गजब है ना, बना दिया। अब देखो, wonderful sir, beautiful, gorgeous, charming, है ना। तो आ ही संस्कृत पाठशाला, क्या नाम था इसका? संस्कृत पाठशाला नाम था। लेकिन हुआ क्या, एक व्यक्ति आया जो मोहम्मद गोरी का गुलाम था। मोहम्मद गोरी जो दिल्ली सल्तनत के ऊपर बैठे थे, और वहां पर मोहम्मद गोरी के बाद में कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वह दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश का, दास वंश का, मामलुक वंश का संस्थापक था, जिसे अपने कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम से जानते हैं, और उसे लाख बख्श की उपाधि प्राप्त थी, उसे हातिम द्वितीय भी कहा गया है। तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक जिसे कुरान खान की उपाधि प्राप्त थी, उसके द्वारा इस संस्कृत पाठशाला को तुड़वा दिया गया। अब इस पाठशाला को बना दिया गया क्या, पता नहीं क्या बन रहे है। यस, ठीक है, कौन बने? चोखो भाई चोखो। हम्म, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस पाठशाला को तुड़वाकर, पाठशाला को तुड़वाकर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस पाठशाला को तुड़वाकर सोलह खंभों युक्त, सोलह खंभों युक्त ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनवाई और यहां पर सबसे पहले फारसी अभिलेख लिखवाए। पूरे भारतवर्ष में जब भी आपसे पूछा जाए फारसी अभिलेख कहां मिले, अठे मिले, डरो मत। हाँ ठीक है, हाँ सर कल क्लास ऑफ रखना, बिल्कुल कल क्लास ऑफ रखी जाएगी, पेपर है हाईकोर्ट एलडीसी का। हाँ इसे सोलह खंभों युक्त है ये, ध्यान रखना। कितने खंभे हैं? सोलह खंभे। इसका नाम यहां से संस्कृत पाठशाला को बदला और नाम क्या रख दिया गया? ढाई दिन का झोंपड़ा। ठीक है ना, ढाई दिन का अब झोंपड़ा, ये तो टूट गई, अब ये बन गया ढाई दिन का झोंपड़ा। ढाई दिन के झोपड़े का शिल्पकार, शिल्पकार अबू बकर था, अबू बकर। इस ढाई दिन के झोंपड़े पर यहीं पर एक उर्स भरना प्रारंभ हुआ और वो उर्स भरा जाता है पंजाब शाह का उर्स, ये भी ध्यान रखना। इस ढाई दिन के झोपड़े पर हरिकेली नाटक की पंक्तियां भी लिखी गई है। और मैं एक बात और बता देता हूं, क्या क्या बताऊंगा मैं, पता है तुम्हें? नहीं पता। मैंने पूरे राजस्थान में इतनी प्राचीन और सुरक्षित इमारत कहीं नहीं देखी। ऐसा कभी भी वाक्य आपको दिखे तो वो यहीं पर होगा। हां, मैंने पूरे राजस्थान में इतनी प्राचीन व सुरक्षित इमारत नहीं देखी। ये जो बात कहने वाले थे उसमें कर्नल टोड का नाम भी आता है।
और विश्व हेबर का नाम भी आता है। तो आज हम सिर्फ यहीं पर क्लास को समाप्त करते हैं। हमने आज चार विषय समझे हैं। क्या अजमेर के बारे में जाना है, ब्यावर के बारे में जाना है, तेजाजी के बारे में जाना है और पंजाब शाह के बारे में जाना है। धीरे धीरे कल इस क्लास को समाप्त करेंगे, कल अजमेर के बारे में मुख्य मुख्य बातें पूरी हो जाएगी। ऐसे करते करते हम महीने डेढ़ महीने में इसको पूरा कवर कर लेंगे। और आशा करो आप करता हूं कि मैं बहुत अच्छा आपको कंटेंट दूंगा, लेकिन आप सिर्फ धैर्य बनाकर रखें। बिना धैर्य अगर आप जल्दबाजी करोगे तो मैं फटाफट बता दूंगा। हाँ, ऐसा मैंने कहीं पहले नहीं पढ़ाया, ऐसा पढ़ाया भी है लेकिन इतना अच्छा नहीं पढ़ाया है, ये मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं। चाहे आप पुराने वीडियो देख सकते हो। अगर आपको अच्छा पढ़ना है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर कमेंट करके ऐसे तसल्ली दे दिया करो, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। देखो तारीफ सुनने में तो मजा आता ही आता है, ठीक है ना। ओके, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।